गाइस, स्वागत है आप सबका मेरे चैनल पे। और आज हम बनाएंगे दही भल्ले, जो कि हम मूंग की दाल के बनाएंगे और बहुत ही सॉफ्ट बनाएंगे। मैं आपको एक तरीका बताऊंगी जो आपके दही भल्ले बहुत ही सॉफ्ट बनेंगे। और होली आ रही है, होली पे दही भल्ले बनाना सभी लोग पसंद करते हैं। और अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, मेरी वीडियो को लाइक कीजिएगा और शेयर कीजिएगा। चलिए तो हम स्टार्ट करते हैं। मैंने एक बाउल मूंग की दाल ली है। हम इसे पूरी रात भिगोएंगे तो ये बहुत ही अच्छी तरीके से फूल जाती है। और इसको मैंने अच्छे से वॉश की करके तब भिगो के रखा था। और जो इसके अंदर पानी है मैं इसको ये अब बाहर निकाल दूंगी। देखिए इस तरह से हमें इसका सारा पानी निकालना है, हमें इसमें पानी नहीं रखना है। जो हमारी दाल है उसे हम बिल्कुल पानी निकाल कर और तब अच्छे से इसको पीसेंगे। देखिए किसी भी चीज़ की सहायता से आप निकाल के डाल सकते हैं ताकि ये पानी इसमें ना जाए। और ये बहुत अच्छा पिस जाएगा, आपको कोई परेशानी नहीं होगी। थोड़ा-थोड़ा रोक रोक कर आप पीस सकते हैं। और अगर आपको लग रहा है कि बहुत ज़्यादा ड्राई है तो आप थोड़ा सा एक दो चम्मच पानी डाल सकते हैं, इससे ज़्यादा बिल्कुल मत डालिएगा, नहीं तो आपका जो पेस्ट है बहुत लूज़ हो जाएगा। और जब हम इसे फेंटेंगे तो भी ये बहुत लूज़ हो जाता है, तो इसलिए हमें टाइट ही रखना है इसे। देखिए ये हमारा पीस के रेडी हो गया है और इसे हमें बिल्कुल बारीक पीसना है, बहुत ज़्यादा मोटा नहीं होना चाहिए। देखिए ये हमारा पीस के रेडी हो गया है और अब हम इसे एक बाउल में निकाल लेंगे। देखिए इस तरह से निकाल लेंगे। आप कोई ऐसा ही बर्तन लें जिसमें आप आराम से इसको फेंट सकें, आपको परेशानी ना हो फेंटने में। देखिए और मैं इसमें थोड़ा सा नमक डालूंगी और अब हम इसे फेंटेंगे। देखिए इसे हमें बहुत फेंटना है ताकि इसके अंदर एयर पॉकेट्स बन जाएं, तो हमारा भल्ला बिल्कुल भी टाइट नहीं होगा, बहुत ही सॉफ्ट बनेगा। ये जो कुछ भी है फेंटने का ही है, इसमें हमें फेंटना ज़रूर चाहिए और ये देखते रहना चाहिए कि हम एकदम दाल का कलर चेंज हो जाता है। और इस तरीके से आप करके देखिए, इस तरह से देखिए आपका गिरेगा नहीं बिल्कुल भी जल्दी से, तो समझ जाइए आप बहुत अच्छा फिट गया। और जहाँ दाल का कलर चेंज हुआ तो आप बिल्कुल समझ जाइए कि बहुत अच्छा फिट चुका है। और आप एक बाउल में इस तरह से डाल के देख लीजिएगा, अगर पानी के ऊपर वो तैर रहा है, मिक्स नहीं हो रहा है, तो ये आपका बहुत अच्छा फिट गया है। और इसके अंदर मैंने किशमिश और काजू डाले हैं कट करके, अगर आप डालना चाहें तो डालें, ना डालना चाहें।
और इसको अच्छे से मिक्स करें। मैंने ये पैन में तेल रख दिया है कढ़ाई में गर्म होने के लिए। और आप इसमें डाल के देखिएगा कि ये कितना गर्म है तेल, क्योंकि इसे हमें बहुत तेज़ नहीं करना है, थोड़ा हल्का ही गर्म करना है। और मीडियम हम इसमें फ्लेम रखेंगे गैस का, थोड़ा स्लो ही रखेंगे क्योंकि हमें स्लो गैस पे ही इसे करना है। देखिए सिर्फ इतना होना चाहिए, एक डाल के देखिएगा आप, सिर्फ इतना गर्म होना चाहिए जैसे ये डाल के हो रहा है। और हमें पानी में हाथ गीला करना है और बड़ा लेना है और उसको हमें फिर डालना है। देखिए इस तरह से, कोई टेंशन नहीं है, ये अपने आप ही बड़े शेप ले लेते हैं डलने के बाद। और देखिए इनमें एयर कितनी है, ये अपने आप ही फूले फूले हो रहे हैं। देखिए एयर पॉकेट्स इतने बन जाते हैं कि ये अपने आप ही फूलने लगते हैं। देखिए ऊपर से जो डले हुए हैं कढ़ाई में और कैसे फूले फूले अपने आप हो रहे हैं। देखिए आप इसके ऊपर इस तरह से ऑयल डालिएगा, इस तरह से, और बहुत तेज़ गरम तेल ना हो, आप इस बात का बिल्कुल ध्यान रखिएगा। और गोल्डन ब्राउन होने तक हम इन्हें फ्राई करेंगे, देखिए इस तरह से। और हम फिर इसको निकाल लेंगे, दोनों तरफ से फ्राई करेंगे अच्छे से। देखिए ये हमारे बनकर रेडी हो गए हैं और मैंने इस तरह से ही सब तलकर निकाल लिए हैं। एक ये हम मैंने भगोने में पानी लिया है और ये पानी हल्का बहुत लाइट निवाया सा है, गर्म नहीं है ज़्यादा। और मैंने इसमें हींग डाला है थोड़ा और थोड़ा नमक डाला है। नमक आप आ, सोच समझ के ही डालिएगा क्योंकि हमने इसमें पहले पेस्ट में भी डाला है थोड़ा नमक और अब हमने इसमें पतीले में भी, पानी में भी डाला है और बाकी चीज़ों में भी नमक रहेगा, तो नमक आप ध्यान से डालिएगा। अब इन्हें हम ढक के रख देंगे बड़ों को और इतने हम मसाला बनाएंगे इसका। ये मैंने टू टेबल स्पून जीरा लिया है, इसको हम हल्का भूनेंगे। पहले हम इस जीरे को भूनेंगे और ये मसाला बहुत ही टेस्टी बनता है, आप इसे बना के रखिएगा और कभी भी काम आएगा आपके। देखिए ये भुनने लगा है और हम इसे बिल्कुल काला नहीं करना है, बिल्कुल हल्का ब्राउन करना है। और ये मैंने हाफ टेबल स्पून इसमें अजवाइन ली है। अजवाइन से देखिए बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है, आप एक बार ऐसे बना के देखिएगा। देखिए हमारा भुन गया है और इसे हम अच्छे से पीस लेंगे, बारीक कर लेना है इसे हमें, बहुत बारीक भी नहीं और बहुत मोटा सा भी नहीं रखना है। और बाकी जो ये तवा गरम है इस पे हम बाकी जो मसाले हैं हमारे पिसे हुए मॉइस्चर निकालेंगे। और इस पर मैंने सादा नमक, काला नमक, टेबल स्पून में मैंने कश्मीरी लाल मिर्च और अमचूर पाउडर लिया है एक चम्मच। और बाकी जो ये मसाला मैंने इसमें क्रश किया था ये डाल दिया है। अब ये मिक्स हो जाएगा आपस में और उसका मॉइस्चर भी निकल जाएगा बाकी मसाले का। और अब हम इसे एयर टाइट डब्बे में भर के रख देंगे। थोड़ा सा हींग डाला है मैंने, पिंच ऑफ हींग।
और इसमें हम किसी भी चीज़ में इसको बंद करके रख लें अच्छे से, ख़राब नहीं होगा पाँच छः महीने तक भी। और अब मैं दही को छानूँगी इसके अंदर। देखिए हमारा बिल्कुल थिक दही है, हमें बिल्कुल अच्छा दही जमाना है अपना। दूध में देखो पानी नहीं होना चाहिए, अगर थोड़ा दूध में पानी होता है तो हमारा दही बहुत पतला पतला जमता है। तो आप दूध में पानी ना डालें और उसको ऐसे ही गर्म करके जमाएं तो देखिए बहुत अच्छा बने हमारा दही बनेगा, टाइट दही।
देखिए मैंने इसमें चीनी डाली है, पिसी हुई शुगर, और आप चाहें तो बूरा भी डाल सकते हैं। ये मैंने टू टेबल स्पून डाली है इसमें, और इससे हमारा दही मीठा रहेगा बहुत ही। और ये बाकी ये सब चीज़ें मैंने ये जीरा मसाला और खट्टी मीठी चटनी, इमली की चटनी, और ये मैंने भुजिया लिए हैं। और ये देखिए हमारे बड़े रेडी हो गए हैं। और देखिए कितने स्पंजी बने हैं, दबाते ही साथ इसमें से पानी निकल रहा है। देखिए देखिए। और अब हम इन्हें सर्व करेंगे। इसमें से हमें पानी निकाल देना है और फिर इस तरह से बड़ों को लगाना है। देखिए ये हमारे बहुत ही स्पंजी बन के रेडी हुए हैं। आप इस तरह से ज़रूर बना के देखिएगा। और अब हम इसके ऊपर दही, फेटी हुई दही डालेंगे। देखिए इस तरह से। और जो हमने इमली की चटनी बनाई थी इसके ऊपर अब वो डालेंगे हम। देखिए। और फिर जो हमने हरे धनिया की चटनी बनाई है वो डालेंगे इसके ऊपर। और ये हमने मसाला जो रेडी किया था वो डालेंगे। और ये मैंने भुजिया डाली है, आप डालना चाहे तो डाल सकते हैं। और ये बहुत सॉफ्ट सॉफ्ट और स्पंजी बने हैं। आप इन्हें बना के ज़रूर देखिएगा और फिर मुझे बताइएगा कि ये आपको कैसे लगे। Thank you.